ये है Lenovo Watch 9, एक स्मार्ट Quartz watch. ये पड़ेगा आपको तकरीबन 1200 रुपये के आसपास। अभी जो प्राइसिंग है ये लिमिटेड पीरियड के लिए है। इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करने वाला हूँ और आपको इस smartwatch के खास फीचर्स के बारे में बताऊंगा, तो देखते रहिए। Lenovo company का Watch 9, ये एक Quartz smartwatch है। जैसा कि आप देख सकते हैं बॉक्स पैकिंग काफ़ी कॉम्पैक्ट है, बहुत ही छोटी सी बॉक्स पैकिंग है। चलिए इसकी unboxing शुरू करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। अब ये जो वॉच है इसकी कीमत है तकरीबन 1200 रुपये के आसपास और ये लिमिटेड पीरियड के लिए है। बॉक्स के अंदर आपको ये यूज़र मैनुअल मिलेगा, Watch 9 लिखा हुआ है और जो भी कंटेंट है इस यूज़र मैनुअल में वो सारा का सारा चाइनीज़ में है। दो QR code भी दिया हुआ है एप्पल डिवाइसेस और एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए। इसे स्कैन करते ही आप एप्लीकेशन को अपने स्मार्टफोन पर डाउनलोड कर पाएंगे। और जो आखिरी चीज़ आपको बॉक्स के अंदर मिलेगी वो है ये Lenovo Watch 9। ये एक Quartz watch है, इसके ऊपर एक फिल्म लगा हुआ है, उसे मैं निकाल देता हूँ। ये लीजिए। ये दूसरे Quartz watch की तरह ही है, लेकिन ये आपके फिटनेस activities को ट्रैक कर सकता है, कितना कैलोरीज आपने बर्न किया है, कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है, कितने स्टेप्स लिए हैं, वगैरह वगैरह। Round dial है और जो ग्लास है ये सफ़ायर ग्लास है, 9H का हार्डनेस है। जो केस है ये Stainless Steel मटेरियल का बना हुआ है और ये जो वॉच है ये 5ATM waterproof है, मतलब कि आप इसे पानी के अंदर भी ले जा सकते हैं। इस वॉच में आपको CR2032 battery का उपयोग करना पड़ेगा और ये जो battery है तकरीबन एक साल तक आसानी से चल जाएगा। डिपेंड करता है कि आपने कितना नोटिफिकेशंस को एनेबल या डिसेबल किया हुआ है। इसका जो स्ट्रैप है ये Silicone मटेरियल से बना हुआ है। देख सकते हैं कि ऊपर भी और नीचे भी टेक्सचर दिया हुआ है। स्ट्रैप काफ़ी नरम है और स्किन फ्रेंडली भी है। जो बक्कल है ये Stainless Steel मटेरियल से बना हुआ है। इसके ऊपर एक फिल्म लगा हुआ है, उसे मैंने निकाल दिया है, ये देखिए। तो ये साधारण से दिखने वाला वॉच है और यहाँ पे देख सकते हैं क्राउन दिया हुआ है। अब ये जो क्राउन है इसे आप घुमा नहीं सकते हैं, सिर्फ प्रेस कर सकते हैं इस प्रकार से। ये देखिए, इसे प्रेस करते ही जो LED light है वो ब्लिंक होना शुरू हो जाता है। देख सकते हैं कि रेड कलर का जो LED light है वो ब्लिंक हो रहा है। प्ले स्टोर में जाइए और वहाँ पे Lenovo Watch 9 search कीजिए, आपको जो एप्लीकेशन है वो मिल जाएगा, वो भी आपके लैंग्वेज में, मतलब कि इंग्लिश में। ये देखिए, ये है वो एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन को मैं स्टार्ट कर देता हूँ और उसके बाद में आपको पेयर करना पड़ेगा। सिंपल सा प्रोसेस है, आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। इस प्रकार से आपको ये बटन प्रेस करना है, मतलब कि जो Bluetooth है ये ऑन हो गया है वॉच पर, और जो Bluetooth है आपके स्मार्टफोन पर उसे भी ऑन करना है। और ये देखिए, अब ये डिटेक्ट हो गया है Watch 9 और टैप करते ही कुछ ही सेकेंड्स में जो वॉच है आपके स्मार्टफोन के साथ में पेयर हो जाएगा।
एक बार ये प्रोसेस हो जाएगा तो आपको एक कंफर्मेशन के लिए ये जो वॉच है इसे आपको शेक करना पड़ेगा या फिर जो बटन है उसे आप प्रेस कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से मैं बटन को प्रेस करता हूँ और ये लीजिए अब ये जो वॉच है स्मार्टफोन के साथ में कनेक्ट हो गया है। सबसे पहले तो आपको कैलिब्रेशन करना है, मतलब कि जो टाइम है वॉच पर वो सेटअप करना है, लेकिन उसके लिए आपको एप्लीकेशन का ही उपयोग करना पड़ेगा। और यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये जो कैलिब्रेशन स्क्रीन है, इस पर आपको जो भी टाइम आपको वॉच पर दिख रहा है वो टाइप करना है। उसके बाद में जो वॉच है ऑटोमेटिकली आपका जो फ़ोन पर टाइम है उसके साथ में सिंक्रोनाइज हो जाएगा। ये जो क्राउन दिया हुआ है इसका फंक्शन टोटली अलग है, तो ज़्यादा करके जो भी सेटअप है वो एप्लीकेशन के ज़रिए ही आपको मिल जाएगा। ये जो एप्लीकेशन है इस पर आप कितना स्टेप्स आपने लिया हुआ है वो काउंट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए my watch लिखा हुआ है, इसे टैप करते ही आपको वॉच के बारे में जो सेटिंग्स है वो दिख जाएगा। प्लस बहुत सारे अन्य ऑप्शंस हैं, उसे आप एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं remote shutter, heart rate, smart alarm, smart reminder, इन सब का ऑप्शन दिया हुआ है। तो ज़्यादा करके जो भी सेटअप्स हैं वो आपको एप्लीकेशन के ज़रिए ही करना पड़ेगा। एप्लीकेशंस में ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैं आपको कुछ और चीज़ें बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको पता चल जाता है कि कितने आपने स्टेप्स लिया हुआ है। ये वॉच आपके स्लीप पैटर्न को भी मॉनिटर कर सकता है। हार्ट रेट का भी ऑप्शन है, लेकिन हार्ट रेट के लिए ये जो वॉच है ये आपके स्मार्टफोन का उपयोग करेगा। स्मार्टफोन के पीछे जो लाइट है, जो LED light है, उसका उपयोग करता है। तो एक पुराना टाइप का प्रोसेस है। वैसे ये जो smartwatch है इसमें built in heart rate sensor नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक स्मार्ट रिमाइंडर का भी ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर आप सेटअप कर सकते हैं smart reminder, call notification, message notification या ऐप नोटिफिकेशन। यहाँ से आप उसे एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। और जब कभी आपको कोई नोटिफिकेशन आता है तो आपको वाइब्रेशन अलर्ट्स मिलेगा आपके smartwatch पर। अगर आपको कंटेंट्स पढ़ना है या कॉल रिसीव करना है या कैंसिल करना है, उसके लिए आपको आपका जो स्मार्टफोन है उसी का उपयोग करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे देखें 0 से 100 न्यूमरिक मार्किंग है। ये जो बटन है इसे एक बार शॉर्ट प्रेस करते ही आपके activities के बारे में कितना स्टेप्स आपने लिया हुआ है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। ये देखिए, तो जो सेकंड का हैंड है वो 0 से 100 के बीच में कहीं भी रुक जाएगा, उससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपने कितने स्टेप्स लिए हुए हैं। वैसे मैंने बहुत ही कम स्टेप्स लिया हुआ है, तो तकरीबन 0 के आसपास ही है। एप्लीकेशन में आपको और भी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। देख सकते हैं कि मैंने फ़िलहाल 204 स्टेप्स लिया हुआ है। ये वॉच को पहन के मैं कुछ ही देर चला हूँ। तो ये साधारण से दिखने वाला Quartz वॉच आपके फिटनेस activities को भी ट्रैक करता है और ये आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स देगा। battery life की अगर बात करें तो इसमें एक बटन सेल battery का उपयोग होता है और ये जो battery है ये तकरीबन 8 महीने से लेकर 1 साल तक आसानी से चल जाएगा। तो ये वॉच आपको कैसा लगा इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे भी एनेबल कर दीजिए और देखते रहिए।
Renderforest.com.